A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library साइंस से BLIS, CLIS या MLIS कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी लेक्चर का नोटिफिकेशन जो है वो जल्द से जल्द पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का जो लेक्चर है ये आपके जो Library के Library साइंस के एग्ज़ाम है जो कि थर्ड नवंबर से होने, थर्ड अगस्त से होने वाला है, उसके रिगार्डिंग है। तो इस वीडियो में हम BLI 223 का लेक्चर लेके आए हैं, जो कि Previous Year Questions के साथ साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाले हैं। तो लेक्चर में लास्ट तक बने बने रहिएगा। Term End Examination दिसंबर 2020, organisation and management managing information paper का नाम है और पेपर कोड है BLI 223। तीन घंटे मिलेंगे, मैक्सिमम मार्क्स सत्तर रहेगा। सारे क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन जो है दो पार्ट में डिवाइड किया गया है और सबको आपको अटेम्प्ट करना है। पार्ट वन जो है पाँच पाँच सौ वर्ड में आपको करना है, जिसमें चार क्वेश्चन करने हैं, तो प्रति एक दस नंबर का रहेगा, तो चालीस नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, पहला क्वेश्चन देखिए, जैसे कि define library classification. Library classification क्या होता है वो बताने हैं और एक्सप्लेन करना है its need and purpose in library, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी और ये आवश्यक क्यों है Library में, ये बताने हैं। सेकंड क्वेश्चन है what is chain indexing. Indexing जो होता है इसके अंदर चेन इंडेक्सिंग क्या होता है और इसके टाइप्स बताने हैं एग्जाम्पल के साथ में। थर्ड क्वेश्चन है state the canon of classification, classification of the ideal plane, discuss the canon of classification. देखिए ये वाला जो है इस पे एक सेपरेट वीडियो हम लेके आने वाले हैं जल्द, जिसमें आइडियल प्लेन जो कैनन ऑफ क्लासिफिकेशन होता है, जिसमें तीन प्लेन होते हैं, ideal plane, virtual plane and notational plane जो होता है, ये तीनों हम यहाँ पे बताने वाले हैं, तो उसका थोड़ा वेट करें। फिर फोर्थ क्वेश्चन है what is library cataloguing. Library cataloguing आप क्या समझते हैं और एक्सप्लेन करना है need and purpose in describing information resource of library. इसकी नीड और पर्पस बताने हैं जो कि इंफॉर्मेशन सोर्स Library में आपको देखने को मिलेगा। फिफ्थ क्वेश्चन है explain with example the principle and structure of the series list of subject heading, ये बताने एस एल एस एच ये बताना। फिर है state the different type of non book material, discuss the constraint in using them and problem in their cataloguing. Very important ये वाला क्वेश्चन, वेरी मतलब इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क लगा लें। फिर है यहाँ पे सेकंड पार्ट पे आते हैं, जिसमें सिक्स क्वेश्चन आपको करना है दो सौ पचास वर्ड में और तीस नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा।
तो पहला क्वेश्चन है explain the syntax of priest by giving an example. Syntax of priest बताने हैं एग्जाम्पल के साथ में। Define a user interest classification, explain its advantages and disadvantages. यहाँ पे बताना है यूज़र इंटरेस्ट क्लासिफिकेशन और इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस साथ में बताने हैं। फिर अगला क्वेश्चन है explain the concept and need of indexing consistency. जो यहाँ पे इंडेक्सिंग कंसिस्टेंसी होती है उसका कंसेप्ट और उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी ये बताना है। Discuss the different method of computerising indexing. तो यहाँ पे जो अलग अलग मेथड जो इस्तेमाल होते हैं कंप्यूटराइज्ड इंडेक्सिंग में वो बताना है। इलेवेंथ क्वेश्चन है यहाँ पे explain the structure and working of a classified cataloguing. जो क्लासिफाइड कैटलॉगिंग में जो स्ट्रक्चर और इसकी जो वर्किंग होती है वो एक्सप्लेन करने हैं और आरडीआई क्या होता है ये बताने हैं, इसके की फीचर साथ में बताने हैं। थर्टीन क्वेश्चन है the need and importance of see also reference in service subject cataloguing ये बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है discuss the different type of meta data. Different type of meta data जो है वो बताना है। मेटा डेटा क्या होता है? डेटा अबाउट द डेटा, वो उसको बोलते हैं meta data. Like for example अगर आपके पास एक बुक है तो वो एक डेटा है, पर उसके अंदर भी अगर हम मेटा डेटा ढूँढने बैठ जाएँ तो जैसे कि कौन राइटर है, उसके अंदर पेज नंबर क्या है, मतलब कितने पेज नंबर है, क्वालिटी ऑफ जो जो पेपर है वो कैसा है, कौन पब्लिशर है, तो उसके अंदर जैसे से मतलब इंफॉर्मेशन निकालना वो होता है डेटा अबाउट द डेटा. तो आई होप आपको सारा क्वेश्चन जो है वो समझ में आया होगा। देखिए अगर आपके क्वेश्चन, अगर आप 500 वाला वर्ड वाला क्वेश्चन अगर आप, आप, आप अटेम्प्ट करते हैं, ये वाला फर्स्ट पार्ट जिसमें 500 वर्ड में आपको करना है, तो सबसे पहले आपको एक हेडिंग के साथ चार लाइन में इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर मेन बॉडी लिख के लास्ट में पाँच लाइन में कंक्लूड करना है, कंक्लूजन हेडिंग ज़रूर डालना है। और अगर आप 250 वर्ड में लिख रहे हैं तो आपको चार पेज से ज़्यादा नहीं जाना, और अगर आप 500 वर्ड में लिख रहे हैं तो छः पेज से ज़्यादा नहीं जाना, ये मैक्सिमम है। तो अगर आप 250 वर्ड में लिख रहे हैं तो तीन पेज भी मैक्सिमम है। अगर पर अगर आप ज़्यादा ही लिखना चाहते हैं, टाइम है आपके पास, तो चार पेज में जा सकते हैं। तो उसमें क्या करना है, उसमें भी ऐसे हेडिंग दो तीन लाइन में हेडिंग कंप्लीट कर देना है आपको इंट्रोडक्शन, और आ, आ, मतलब मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको मेन बॉडी करना है और तीन लाइन में आपको कंक्लूजन भी लिखना है। तो सेम इस तरीके से दोनों को करें और यकीन माने आपका जो जो नंबर है वो काफ़ी अच्छा आएगा। और जब आप रिज़ल्ट देखेंगे तो आपको खुद महसूस होगा कि हाँ, इस तरीके से लिखने में हमें काफ़ी अच्छे नंबर मिले। तो बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से लिखते हैं, बट अगर हमारी सलाह अगर मान के आप करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो आशा करते हैं आपको आज का lecture जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कोई भी डाउट हो lecture के रिगार्डिंग तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। और मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।